Hello students, I am Roshni from enlightening yourself. Students, ये सारी वीडियोस chapter थ्री की मैं कंप्लीट करवा चुकी हूँ, लेकिन पूरा एक क्विक रिवीजन के लिए मैं आपको एक और वीडियो बना के देख रही हूँ। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे स्टार्टिंग से लास्ट तक, लेकिन थोड़ा स्पीड से। जैसे स्टार्टिंग में आपको चैप्टर समझाया था मैं उस तरीके से नहीं समझाऊंगी, क्योंकि वो मैंने यूट्यूब पर अलग से वीडियो बना के भेज रखी है। ये क्विक रिवीजन के लिए स्टूडेंट्स, जब आप रिवाइज करना चाहते हो तो यहाँ पे देखो fibre to fabric में, अच्छा फाइबर्स सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ स्टूडेंट्स फाइबर्स क्या होते हैं, ठीक है। तो फाइबर देखो यहाँ पे हमने पढ़ा था कि जो थिन स्ट्रैंड्स ऑफ थ्रेड, जो थिन स्ट्रैंड्स, एक थ्रेड जो बनी होती है उसको अगर आप अनट्विस्टेड करोगे, आप घुमाओगे तो वहाँ थिन स्ट्रैंड्स मिलेंगे। तो उन thin strands of, thin strands of thread को हम क्या बोलते हैं, फाइबर्स बोलते हैं। अब देखो स्टूडेंट्स, हमें टू टाइप्स के मोस्टली फाइबर्स मिलते हैं। वो कहाँ कहाँ से मिलते हैं? फाइबर्स को हम टू टाइप्स में डिवाइड करते हैं, नेचुरल फाइबर और मैन मेड फाइबर। ठीक है, मैन मेड फाइबर को हम क्या बोल सकते हैं, synthetic fibres. Man made fibres को हम बोलते हैं सिंथेटिक फाइबर्स। नेक्स्ट देखो स्टूडेंट्स, अब जो टाइप्स ऑफ फाइबर्स हमने किया तो सबसे पहले हम नेचुरल फाइबर के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। कौन सा फाइबर्स? नेचुरल फाइबर्स। तो देखो नेचुरल फाइबर्स में जो हमें प्लांट, यहाँ पे स्टूडेंट ये प्लांट है, टी कर लो इसको, P L A N T. Natural fibre कहाँ से ऑब्टेन होते हैं? हमें प्लांट्स और एनिमल से, तो इसलिए हम उनको बोलते हैं नेचुरल फाइबर। कुछ एग्जाम्पल क्या है? कॉटन, वूल, जूट, सिल्क। तो आपको कॉटन ये दिख रही है, वूल यहाँ पे, जूट, ये सिल्क, ये क्या है सभी, ये आपको पिक्चर्स में भी क्लियर हो गए और मैंने आपको नेम भी शो कर दिया, एग्जाम्पल्स। ये सारे नेचुरल फाइबर्स के हैं। अब आ जाओ स्टूडेंट्स नेक्स्ट पे, मैन मेड फाइबर्स। तो मैन मेड फाइबर्स कौन से होते हैं स्टूडेंट्स? यहाँ पे देखो, the fibres that are synthesised, या सिंथेसाइज की जगह पे बोल सकते हो आप मेड इन लेबोरेटरी। सिंथेसाइज की जगह पे वर्ड बोल सकते हो मेड या प्रिपेयर्ड। तो जो लेबोरेटरी में जो फाइबर्स बनते हैं उनको हम बोलते हैं मैन मेड और सिंथेटिक फाइबर, जैसे नाइलॉन, पॉलिस्टर, मैक, मखमल, फर, एक्राइलिक, रेयॉन, ये सभी इसके एग्जाम्पल है। तो यहाँ पे देखो रेयॉन, मखमल, फर, पॉलिस्टर, ये आपको अलग अलग पिक्चर्स दिख रही है, ये सारे सिंथेटिक फाइबर्स हैं। अब देखो स्टूडेंट्स, नेचुरल जो फाइबर है कॉटन, वो कहाँ हमें कैसी दिखती है कॉटन? तो कॉटन प्लांट हमेशा कहाँ होता है? ब्लैक सॉइल के अंदर। कहाँ उगता है स्टूडेंट्स? ब्लैक सॉइल और वार्म क्लाइमेट में। तो इसको याद रखो हमेशा, जो ये फील्ड में हम जब उगाते हैं इसको तो कहाँ पर? बिल्कुल ब्लैक सॉइल और वार्म क्लाइमेट। और ब्लैक सॉइल आप देखोगे जैसे मध्य प्रदेश एरिया में, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा होती है।
इसका कैसा है ये फ्रूट, जो कॉटन प्लांट हमें, तो इसके फ्रूट पार्ट से कॉटन मिलती है और ये बिल्कुल साइज़ कैसा होता है, लेमन जैसे आप नींबू होता है ना स्टूडेंट, उसके साइज़ जैसा होता है, ये लेमन के साइज़ का होता है। और जब ये पक जाता है, ठीक है, ये ब्रस्ट हो जाता है ओपन, तब इस बोल के अंदर से क्या है, आप इस तरीके से पिक्चर के अंदर दिखाई दे रहे हैं ना आप, ये पिक्चर में देखो यहाँ पे स्टूडेंट्स, ये इस तरीके से जो लेमन की तरह जो फ्रूट दिखेगा, जैसे ही ये क्या होगा मैच्योर हो जाएगा तो इस तरीके से बर्स्ट ओपन होके हो जाएगा। और इसके अंदर जो सीड्स होंगे वो किस, इसके अंदर है बिल्कुल सीड्स, तो देखो सीड्स दिखाई नहीं दे रहे, तो ये सीड किससे कवर्ड है, ये कॉटन के फाइबर से कवर्ड है, ठीक है। सो ये आपको क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट देखो student, cotton, the process of making cotton. Cotton को हम तीन तरीके से प्रिपेयर, पहले होता है इसमें प्रिपरेशन होती है कॉटन की, फिर उसकी स्पिनिंग होती है और फिर उसको हम वीविंग करते हैं। तो ये वन बाय वन एक एक स्टेप मैं बताती हूँ, प्रिपरेशन क्या होता है, स्पिनिंग क्या होता है, वीविंग क्या होता है। तो इस तरीके से पहले सबसे पहले कॉटन कलेक्ट कर ली, उसके बाद देखो प्रिपरेशन में कॉटन के अंदर क्या होता है स्टूडेंट्स, सीड्स होते हैं, उन सीड्स को रिमूव करना होता है। सो सीड्स को सेपरेट करने के प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम, गिनिंग। और ये इस टाइप की एक मशीन होती है सागिन जिसको हम बोलते हैं। तो ये गिनिंग का मतलब क्या हो गया, जो कॉटन है उसके अंदर जो सीड्स है उनको सेपरेट करना। सो क्या हो गया, the process of separating cotton from seed. इसमें कॉटन के साथ साथ जो कॉटन के ऊपर बूर, डर्ट, स्टेम और लीफ के जो मटेरियल इसके ऊपर चिपके हैं वो भी साथ में रिमूव हो जाएंगे। तो उसको हम क्या बोल देते हैं स्टूडेंट्स, गिनिंग। इसके बाद नेक्स्ट देखो यहाँ पे स्पिनिंग। नेक्स्ट क्या था हमारा, स्पिनिंग। तो स्पिनिंग देखो स्टूडेंट हैंड से भी हो सकती है, चरखा से भी हो सकती है और एक स्पेशल मशीन आती है अगर लार्ज स्केल पे हम इसका यूज़ करते हैं तो। तो स्पिनिंग सबसे पहले हम समझते हैं क्या होता है। The process of making yarn. देखो ये यार्न बन रही है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रॉम फाइबर्स, ये स्मॉल स्मॉल फाइबर्स है, इसको दिख रहे हैं आपके कॉटन के अंदर जो स्मॉल स्मॉल थिन स्ट्रैंड्स हैं उनको क्या बोलते हैं हम, फाइबर्स। तो इन फाइबर्स से यार्न बनाने के प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, स्पिनिंग। तो यहाँ पे देखो इसके हाथ में कॉटन है और यहाँ पे क्या बन रहा है, ये इन कॉटन के फाइबर्स को उनसे हम क्या बना रहे हैं, यहाँ पे यार्न बना रहे हैं। तो एक simple device use for spinning is called hand spindle. एक हैंड स्पिंडल हाथ से उसको क्या ऐसे घुमाया जाता है, उसको हम बोलते हैं टकली। तो उससे भी ये यार्न बना सकते हैं, चरखा भी इसमें यूज़ किया जाता है और इसमें मशीन से भी बनाया जाता है। ये रहा यहाँ पे मशीन से भी।
ठीक है। Spinning of yarn is done on large scale. अब हाथ से और चरखा से तो स्टूडेंट बहुत ज़्यादा फिर यार्न्स बना नहीं सकते, तो इसके लिए क्या यूज़ किया जाता है, मशीन्स का यूज़ किया जाता है। तो इस तरीके से ऐसे स्पिन करेंगे तो yarns are used for making fabric. तो यहाँ पे क्या बनेंगे, स्पिनिंग से बनेंगे यार्न। तो spinning of yarn is done on a large scale with the help of machine. तो ये मशीन से। आगे देखो स्टूडेंट्स, वीविंग। तो वीविंग क्या होता है, यहाँ पे टू सेट ऑफ यार्न्स, एक सेट यार्न्स ऐसे लगाए जाते हैं और दूसरे सेट ऑफ यार्न्स इस तरीके से लगाए जाते हैं। ठीक है। तो weaving of fabric is done in looms. तो इस टाइप का जो ये बना रखा है ना आपको, ये लकड़ी का स्टैंड सा दिख रहा है, इसको हम क्या बोलते हैं, लूम्स। तो ये लूम्स के, ये लूम्स में डन इन लूम्स, लूम्स में ये तैयार की जाती है। Weaving of fabric is done in looms. Looms are either hand prepare operated और पावर ऑपरेटेड। ये जो लूम्स है हाथ से भी हो सकते हैं और पावर ऑपरेट भी कर सकते हैं, दोनों तरीके से। तो वीविंग क्या हो गया students, the process of arranging two set of, याद रखो वीविंग में टू सेट ऑफ यार्न और आ, जो निटिंग होगा उसमें जरूरी नहीं कि उसमें से वन सेट वन यार्न यूज होगा। तो इसमें कौन से यार्न होंगे, टू सेट ऑफ यार्न्स को हम टुगेदर इकट्ठा करके क्या बना देंगे, एक फैब्रिक बना देंगे। तो उसको हम क्या बोलते हैं स्टूडेंट, वीविंग। तो एक इसमें इस तरीके से अरेंज होता है यार्न और एक इस तरीके से ऐसे, तो एक लॉन्गिट्यूड में और एक हॉरिजॉन्टल में, इस तरीके से। नेक्स्ट देखो स्टूडेंट, वीविंग हो गया। उसके बाद देखो हमने पढ़ा था, ये तो हो गए नेचुरल फाइबर्स के। अब मैंने आपको बताया था कि एनिमल फाइबर्स भी होते हैं। तो एनिमल फाइबर्स हमने पढ़ा था शीप से भी आते हैं, सिल्क कहाँ से आता है, सिल्क वॉर्म से आता है। तो सिल्क वॉर्म से जो प्रोड्यूस होता है सिल्क, वो स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा लश्चरस और कीमती होता है। तो इस ये जो सिल्क होती है वो एक टाइप की नहीं होती है, एक्चुअल में वो अलग अलग टाइप की सिल्क होती है, जिसको हम बोलते हैं टासर सिल्क, मूंगा सिल्क, कोसा सिल्क। ठीक है। तो ये कोई एक टाइप के सिल्क वॉर्म से प्रोड्यूस नहीं होती, अलग अलग टाइप के होते हैं, जैसे mulberry silk, eri silk, tasar silk, ठीक है, मूंगा सिल्क। तो ये अलग अलग यहाँ पे क्या है, सिल्क वॉर्म्स है जिनसे ये सिल्क प्रोड्यूस हो रही है। अब जो सिल्क वॉर्म है वो सबसे पहले क्या करता है स्टूडेंट, ये है तो नहीं आपकी बुक में, लेकिन सिर्फ आपको बताने के लिए कि सबसे पहले एग आएंगे, एग के बाद लार्वा बनता है, लार्वा के बाद प्यूपा स्टेज आती है और उसके ऊपर प्यूपा में क्या होता है, इसके ऊपर अपने आप ये कुकून सा बना लेता है। तो इस कुकून से, कुकून के अंदर क्या है, प्यूपा डेवलप होता है और ये स्टूडेंट आपको क्या बन जाएगा यहाँ पे, अडल्ट, वापिस ही सिल्क मोथ बन जाएगा। लेकिन इस प्यूपा को बॉइल्ड वाटर में डालते हैं और इससे हम क्या सेपरेट करते हैं, सिल्क।
तो इस तरीके से ये पूरी हिस्ट्री बता रखी है यहाँ पे मलबरी लीव्स के ऊपर। मोस्ट कॉमन जो सिल्क वॉर्म है जिससे सिल्क मिलती है हमें, वो होता है mulberry leaves, mulberry silk worm. तो मलबरी जो सिल्क वॉर्म है उससे वो कहाँ मिलता है? मलबरी लीव्स में। मलबरी क्या होता है स्टूडेंट? सहतूत का पेड़। तो वो लीव्स को खाता रहता है और ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव डेज में ये लार्वा स्टॉप ईटिंग कर देता है। उसके बाद ये प्यूपा स्टेज में चला जाता है और फिर इसके ऊपर ये कुकून आ जाएगा। कुकून के बाद इसके अंदर से देखो ये क्या निकल रहे हैं, ये लार्वा ये बाहर आ रहे हैं इस तरीके से। यहाँ दिख रहा है आपको वन, ये फर्स्ट हो गया सिल्क मॉथ। टेन डेज के बाद क्या हो गया, यहाँ पे ये लार्वा बन गए। लार्वा से फोर टू सिक्स की वीक के बाद क्या हो जाएगा स्टूडेंट, ये सिल्क थ्रेड बनने ऊपर हो जाएंगे। और ये लार्वा जो अंदर है इसको प्यूपा भी बोल सकते हो। तो इसके ऊपर फोर्थ स्टेज पे यहाँ पे ये कुकून ऐसे, ये सिल्क थ्रेड है ना, ये कुकून सा बन जाएगा इसके ऊपर और इसके अंदर से ये क्या है, मोथ डेवलप हो जाएगा। तो सिक्सटीन डेज टोटल यहाँ पे कितना लगेगा, सिक्सटीन डेज में ये मोथ प्रिपेयर हो जाता है, यहाँ पे बन जाते हैं। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं इसका नेक्स्ट। ये आपकी बुक में है भी नहीं है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा सिल्क वॉर्म के बारे में पढ़ना चाहते हो तो ये मैंने बताया आपको। नेक्स्ट है स्टूडेंट वुल। तो वुल हमें, हमने पढ़ा कि नेचुरल फाइबर्स, नेचुरल फाइबर में हमें प्लांट और एनिमल्स, तो एनिमल में हमने सिल्क पढ़ लिया। अब देखो वुल, तो वुल हमें कहाँ से मिलती है? ये शीप, याक, अल्पाका, गोट, कैमल, इन सबसे मिलती है। अब जो ये शीप होती है ना स्टूडेंट, इससे ये कोट सा ऐसे रिमूव कर दिया जाता है और ये अलग अलग प्रोसेसेस से पास करके ये वुल में ये वुल प्रिपेयर होती है। तो देखो यहाँ पे, सो इस, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं शेयरिंग। इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं स्टूडेंट? शेयरिंग। ठीक है, तो यहाँ पे देखो process of making wool. Wool कैसे बनती है, तो पहले मैंने आपको बताया था ना, ये सिल्क, ये जो शीप है, तो इससे पहले से क्या है, इसको मशीन से, जैसे बार बार आपके हेयर कट करते हैं, ऐसे ही वो उस मशीन से ये ऊपर जो वुल है वो सेपरेट हो जाती है। इस वुल को हम बोलते हैं स्टूडेंट फ्लीस, हेयर भी नहीं बोलते उसको, फ्लीस बोलते हैं। फिर ये फ्लीस देखो इस तरह से कलेक्ट करके क्या है, ट्रांसपोर्ट कर दी जाती है मिल के अंदर। मिल में ऐसे इसको क्लीन किया जाता है। क्लीन करने के बाद फिर इसको इस तरीके से वहाँ पे क्या किया जाता है स्टूडेंट्स, मशीन से इसको कॉम करेंगे, वुल फाइबर्स को शीट में कन्वर्ट करेंगे और फिर इस शीट से इसको रोप में कन्वर्ट कर देंगे। और रोप से स्टूडेंट आप देखोगे यहाँ पे ये क्या बन गया, यार्न। तो इस तरीके से वुल, इस तरीके से बॉल्स ऑफ वुल तैयार हो गया। क्लियर है? अब देखो स्टूडेंट स्पिनिंग, मैंने आपको पीछे बताया था कि स्पिनिंग मशीन से भी होती है, तो एक मशीन और दिखा दी मैंने। तो यहाँ पे देखो ये भी प्रोसेस हो रहा है स्पिनिंग, और इस तरीके से ये भी स्पिनिंग, तो ये मशीन से हो रही है।
वीविंग मैंने आपको पहले भी दिखाया था, process of arranging two set of yarns. तो वीविंग में क्या होगा, टू सेट ऑफ यार्न, तो एक सेट ऑफ यार्न तो ये रही यहाँ पर अरेंज करके ना स्टूडेंट ऐसे, और दूसरी सेट ऑफ यार्न्स कैसे है, ये इस तरीके से हम ऐसे हॉरिजॉन्टल चल रहे हैं, ठीक है। ये तो इस तरीके से ये देखो, ये दूसरी सेट ऑफ यार्न्स इस तरीके से मूव कर रही है ऐसे, और एक सेट ऑफ यार्न्स कैसे है, ये सीधी है, है ना स्टूडेंट, ऐसे ये वाली। तो इस तरीके इसको हम बोलते हैं वीविंग। और फिर उसके बाद प्लांट से हमें क्या मिलते हैं, जूट फाइबर भी मिलते हैं। जूट फाइबर प्ला-, जूट प्लांट से मिलता है, और जूट प्लांट के कौन से पार्ट से मिलता है स्टूडेंट, ये मिलता है स्टेम पार्ट से, stem of the jute plant. और ये कब, रेनी सीजन के अंदर कल्टीवेट करते हैं। और ये मोस्टली कहाँ ग्रो होता है स्टूडेंट जूट प्लांट, ये वेस्ट बंगाल, बिहार, असम, यहाँ पे। जूट प्लांट जब हम इसका हार्वेस्टिंग सीजन आता है वो कब होता है, जब इसमें फ्लावरिंग स्टेज आ जाती है, जब इसमें फ्लावर्स लग जाएंगे ना तब इसको काट लेते हैं। और जो स्टेम है, अ, जो हार्वेस्टेड प्लांट कहाँ, अब जो प्लांट्स को हमने काट के रखा है उसको पानी के अंदर इमर्स डिप करके डबो के रखते हैं फ्यू डेज़ के लिए, और फिर स्टेम जब वो बिल्कुल गल सी जाती है, सड़ सी जाती है, तो वहाँ से फाइबर्स सेपरेट कर दिए जाते हैं हाथ से, हैंड से। तो यहाँ पे पिक्चर में दिख रहे हैं स्टूडेंट आपको, ये सारे जूट फाइबर्स के बने हुए हैं। ये सारे मैन मेड सिंथेटिक फाइबर्स हैं स्टूडेंट्स। यहाँ पे देखो मैंने आपको बताया था मैन मेड सिंथेटिक फाइबर्स, तो ये सारे पिक्चर्स मैं आपको दिखा रही हूँ। अब ये सिंथेटिक फाइबर्स कौन-कौन से होते हैं, मैं आपको बताया था rayon, polyester, nylon, acrylic, plastic, ये सारे सिंथेटिक हैं। अब देखो एक मिनट, हाँ, इसके बाद देखो रेयॉन, मैंने अलग-अलग पिक्चर आपको पढ़ना चाहते हो तो इसको भी पढ़ सकते हो, बट ये सारे के सारे टॉपिक आपके एट्थ में कवर होंगे। ये तो सिर्फ मैंने आपको वहाँ पे लिख रखे थे सिंथेटिक फाइबर्स के नाम, तो दिखाने के लिए कि सिंथेटिक फाइबर्स कैसे दिख रहे हैं। तो ये देखो ये सिंथेटिक फाइबर है। तो रेयॉन ऐसा है जो इसका मेन आता है portion, it is a type of synthetic fibre. ये किससे ऑब्टेन होता है, वुड पल्प, वुड पल्प से। इसका बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। नेक्स्ट है स्टूडेंट नायलॉन। ये देखो मैंने आपको बताया था कि नायलॉन क्या है, अगर हमें रोप्स, अ, पहाड़ों पे चढ़ना होता है तो नायलॉन की रोप्स यूज़ की जाती है। पैराशूट्स में भी नायलॉन यूज़ किया जाता है, रॉक क्लाइंबिंग के लिए भी, ठीक है। रोप्स, ऐसी फिशिंग नट, तो फिशिंग नट भी किससे, जो मछली हम पकड़ते हैं स्टूडेंट्स, वो भी किससे यूज़ करते हैं हम, वो भी नायलॉन से बना होता है, ठीक है। अब देखो स्टूडेंट नेक्स्ट, ये है पॉलिस्टर, जो आपको पॉलिस्टर के रोल्स दिखाई दे रहे हैं, इस तरह पॉलिस्टर की जैकेट बनी हुई है, ये सारे भी सिंथेटिक फाइबर्स है। ये किससे बना होता है, synthetic polyester, coal, water, air and petroleum, इन सबसे मिलके बना होता है। ये इस टाइप ऑफ कौन सा पॉलिस्टर बेटा।
अब एक्राइलिक देखो, एक्राइलिक से मोस्टली क्या बनाई जाती है? स्वेटर्स। दो एक्चुअल में देखो स्वेटर्स आपको जो आजकल मार्केट में मिल रही है वो थोड़े सस्ते में मिल रही है। जो वुल से बनाते हैं, जब शीप या गोट इनसे जो वुल लेते हैं वो बनाते हैं, वो स्वेटर्स कॉस्टली होती है, ब्लैंकेट कॉस्टली होते हैं। लेकिन एक्राइलिक यानी मैन मेड सिंथेटिक फाइबर से जो बनाई होती है वो थोड़े सस्ते होते हैं। तो sweater, blanket, jackets, tracksuit, shawls, ये सब इसी से बने होते हैं। ऐसे ये कहाँ बनाए जाते हैं, यूज़ किए जाते हैं? Craft yarns, boat sails, vehicle covers, ये भी सारी इसी से बनाई जाती हैं। अब देखो student, history of clothing material. History of clothing material में आप देखोगे कि सबसे पुराने ज़माने में पर्सन्स, पर्सन्स क्या करते थे स्टूडेंट, इसका क्लोथ्स नहीं थे उनके पास, तो वो क्या यूज़ करते थे पहनने के लिए? बार्क, जैसे पेड़ की छाल या बिग लीव्स ऑफ ट्रीज या एनिमल की स्किन और फर, उनको कवर करते थे, अपने आप को उनसे कवर करते थे। बाद में जब इन्होंने एग्रीकल्चर करना, खेती बाड़ी शुरू की, तो वो उन्होंने क्या किया स्टूडेंट्स, ट्विग्स जैसे मैट, बास्केट ये बनाने शुरू किए। फिर वो उन्होंने क्या किया, एनिमल फ्लीस जिसको हम हेयर बोलते हैं एनिमल्स को, उनसे लॉन्ग स्ट्रैंड्स फाइबर्स बनाए और उनसे फिर फैब्रिक बनाना शुरू किया। तो अगर सबसे पहले मैं बताऊं, इंडिया में जो फैब्रिक्स किससे बने होते थे, out of cotton, mostly cotton clothes पहनना शुरू किया था पर इंडियंस ने। और ये कहाँ मोस्टली मिलते थे हमें, कॉटन जो ग्रो होती थी in the regions near the river Ganga, river Ganga के पास ये कॉटन ग्रो होती थी। और सेम टाइप एक और प्लांट था बेटा, फ्लैक्स जिसको बोलते हैं, ये भी एक क्या है, प्लांट है जो हमें नेचुरल फाइबर देता है। ऐसे ही इंडियन इजिप्ट, जो इन एंशिएंट इजिप्ट है ना, जो एक कंट्री है, तो वहाँ पे कॉटन और फ्लैक्स वो कहाँ कल्टीवेट उसको उगाते थे, नियर रिवर नील इसके पास में, और वहाँ से उससे यूज फॉर मेकिंग फैब्रिक्स। और बाद में स्टिचिंग चल पड़ी तो पीपल ने स्टिचिंग करके क्लोथ्स पहनने शुरू कर दिए, बॉडी को कवर करके, और डिफरेंट डिफरेंट फैब्रिक उन्होंने यूज़ किया। ठीक है, so invention of sewing needle, people started stitching fabric to make clothes. फिर स्टिच क्लोथ्स के अलग अलग वेरिएशन इन्वेंशंस होने लगे। और आ, आप देखोगे अनस्टिच जैसे लुंगी है, ये सारी साड़ी है, धोती है, ये अनस्टिच पीस ऑफ फैब्रिक है जो यूज़ किए जाते हैं। सो, इस तरीके से हमने पढ़ा था कि सबसे पहले कॉटन से हमने फाइबर बनाया, फाइबर से यार्न बनाए और यार्न से फिर फैब्रिक बन गया। तो ये पूरे चैप्टर में हमने क्या किया था, पहले कॉटन ली, कॉटन से हमने फाइबर बनाए, तो कैसे, गिनिंग प्रोसेस से, फिर फाइबर को यार्न में कन्वर्ट किया स्पिनिंग प्रोसेस से, और यार्न से फैब्रिक बनाए नीटिंग और वीविंग प्रोसेस से। तो ये कम्प्लीटली समझ में आ गया स्टूडेंट्स, आई होप सबको क्लियर है। अब आज का क्वेश्चन, क्वेश्चन है student, what is the process called separating of, बताना मुझे। Fibres are separated from the seeds by combing, this process is called dash. What is your answer? You have to write your answer in my comment box. So thank you students for watching my videos.